एक्चुअली अब तो एक ही दिन रह गया है, मतलब 24 घंटे से भी कम का वक्त है। नागपुर टी ट्वेंटी मैच आमतौर पर बायलैटरल सीरीज का दो मैच, दूसरा मैच, और एक टीम हारी होती है तो दूसरे मैच में वो टीम में सोच के जाती है यार ये मस्ट विन गेम है, अगर हम खुदा ना खास्ता ये हार गए तो वही सीरीज हार जाएंगे। मुझे नहीं लगता कि ये सीरीज की बात है। मेरा ये मानना है कल भारत के लिए ये सबसे बड़ा इम्तिहान है। आप एशिया कप को भूल जाइए, भाई गोल तो आपका वर्ल्ड कप पे था, तो मुझे लगता है कि समहाउ ये हिंदुस्तान की टीम का कल सबसे बड़ा इम्तिहान होगा। पहला मैच हार गए कोई बात नहीं, बायलैटरल सीरीज नहीं, वर्ल्ड कप की आपकी क्या दशा और दिशा होगी उसका कल आपको दिख जाएगा। क्या बुमराह खेलेंगे? अगर वो खेलेंगे तो आप कहोगे यार वो फिटनेस की कोई इशू नहीं है, लेकिन अगर वो नहीं खेलेंगे तो आप कहोगे यार कुछ गड़बड़ ना हो जाए। दूसरा, आप फास्ट बॉलिंग ऑप्शंस क्या लेकर चलते हैं। तीसरा, युजवेंद्र चहल को इस विकेट पे जहां पे आमतौर पर बाउंस तो मोहाली जितना मिलता है अच्छा है, बॉल ग्रिप करके टर्न होता है, वो कैसे कमबैक करते हैं। तीसरा ये हो गया। और चौथा मुझे लगता है कि dinesh karthik को कैसे इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि अब पिछले मैच को अगर आप एक टेम्पलेट बनाएं, और मेरा ये मानना है कि जब आप अच्छा नहीं करते हैं तो वहीं से आप सीखते हैं, वहीं से आप आगे जाते हैं। सो मैं ये देखना चाहूंगा कि कल कौन सी team india उतरती है, कौन सी टीम ऑस्ट्रेलिया उतरेगी, वो आपने पहले मैच में देख लिया है। निखिल जी है मेरे साथ, और अभी थोड़ी देर पहले इनके चैनल स्पोर्ट्स टुडे पर थोड़ी सी अंग्रेजी बोलकर आया हूं, लेकिन जो मुझे पूरी बातों में से जो एक, आ, आ, सम टोटल निकल कर आया वो ये निकल कर आया कि यार हमें पता नहीं चला, लेकिन हम तो टी ट्वेंटी में पीछे हैं। अभी तक हमें लगता था हम ऐसी बात नहीं है, अब तो ये तो वक्त की बात है, वक्त की बात है, और ये भी है, ये भी है। मुझे लेकिन अब लगना लगा है ये, और शायद आपका नहीं मुझे पता, पर मुझे लगने लगा है निखिल कि नहीं यार, जो टेस्ट क्रिकेट में है, जो वनडे में है, वैसे हम यार टी ट्वेंटी में नहीं है।
ये आपको अभी क्यों लग रहा है? पहले भी आपको ये लगा था कि ये वन ऑफ
मुझे लग रहा था कि शायद एडजस्टमेंट हो जाएंगी, शायद ये रन बना देगा, शायद ये विकेटें ले लेगा, शायद डिबली डोबली आज भी चलेगा, back of the hand slower one. But अब पता क्या होता है, जब आप घर में अपने कपड़े पहनते हैं ना, आपको बड़ा अच्छा लगता है। जब बाजार जाते हैं और बाकी शोरूमों में देखते हैं, फिर आपको अंदाजा होता है यार ये मैंने महंगा भी ले लिया और अच्छा भी नहीं लिया।
नहीं, इसके संकेत तो पहले ही थे कि आप पिछला वर्ल्ड कप भी आप ले लें, उसके बाद भी जो आप टी ट्वेंटी खेल रहे हो, ये तो संकेत थे कि आप दुनिया के टॉप दो तीन टी ट्वेंटी टीमों में हो ही नहीं।
तो फिर क्या बदला?
वो तो एक्सेप्ट आपको करना पड़ेगा। फिर
<clears throat> अब सिर्फ एक्सेप्ट करना था या उसको बदलना भी था?
नहीं, उसको बदलना था, पर वो आपके पास बदलने का मौका अभी थोड़ी था, बदलने का मौका था पिछले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, तब आपको एक डिसीजन लेना था कि हम बदलना चाहते हैं।
अच्छा।
तब आप दूसरे एक रास्ता, दो ही रास्ते थे ना, या तो आप कहते कि भाई हम इसी रास्ते पे चलेंगे, अब जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं उसमें इक्का दुक्का चेंज करके थोड़ा और बेहतर करते हुए आगे बढ़ेंगे या माइंडसेट चेंज करेंगे।
हम्म।
तो आप इस रास्ते पे गए, आपने इक्का दुक्का चेंजेस करे, जो एक दो गए थोड़े बहुत और जो फॉर्म में थे, कुछ आगे भाई जैसे यूजी को पिछली बार नहीं लिया आप ले आए, कुछ नए भी निकले जैसे अर्शदीप अच्छे बन के आए आप उनको ले आए, बस इक्का दुक्का आपने चेंज किए।
अच्छा।
दूसरी आपने कहा हम अप्रोच चेंज करेंगे, भाई हमने रियलाइज किया है हम अप्रोच चेंज करेंगे, टेम्पलेट टेम्पलेट की बात हुई, rohit sharma ने आके कहा हम टेम्पलेट बदलेंगे।
हम्म।
मुझे लगता है कुछ हद तक तो बदला है। एक चीज जो हम देख रहे थे टी ट्वेंटी में इससे पहले ये होता था कि भाई पहले तीन ही ने रन बनाने तो ही हम मैच जीत सकते हैं। ये आपका वनडे में फॉर्मूला था, ये आपका टी ट्वेंटी में भी था कि हमारे पहले तीन ही रन बनाएंगे, वो बनाएंगे, वो जितनी देर तक खेलेंगे, जो पाकिस्तान ने भी किया last T twenty world cup में, हम खेलेंगे तो हम जीतेंगे। वो आपने चेंज कर दिया क्योंकि अब आपके देख रहे हो पहले तीन में एटलीस्ट दो तो देख रहे हो आप बिल्कुल कोशिश कर रहे हैं कि भाई हम लगाए कोई बात नहीं, पांच ओवर में आउट हो जाएं, छः।
आउट हो गया।
आपके मिडिल ऑर्डर ने कुछ मैचेस में रन पिछले में भी बनाए, पाकिस्तान वाला मैच जो जीते वहां भी मिडिल ऑर्डर आया। कुछ आपने टेम्पलेट, सूर्य कुमार यादव जैसा एक खिलाड़ी है जो पहली बॉल से ही अब मारने की कोशिश करता है, हार्दिक पांड्या नीचे रन है, आपने टेम्पलेट बदला कुछ इक्का दुक्का चीज के। वो जो रास्ता था वो रास्ता क्या था, वो आप कहते rohit sharma जी, kl rahul जी, virat kohli जी, देखिए आप बहुत दिग्गज खिलाड़ी हैं, पर हम टी ट्वेंटी बिल्कुल अलग तरफ जा रहे हैं, आप वनडे वर्ल्ड कप खेलिए, आप टेस्ट क्रिकेट खेलते रहिए, आप आईपीएल खेलते रहिए, टी ट्वेंटी हम अलग तरफ जा रहे हैं। तो आइए जी पृथ्वी शॉ साहब, ऋतुराज गायकवाड़, वेंकटेश अय्यर, जो भी है आपका नेक्स्ट ब्रीड है, संजू सैमसंग, आप कप्तान हो गए संजू सैमसंग जी, आप कप्तान हैं, ईशान किशन, ये सब आपने इकट्ठे किए, उमरान मलिक जी आज ये पेस ये लेके आपने ये टीम बनाई और आप उस तरफ आठ महीने पहले निकलते, आप नहीं निकले। अब आप जहां हो आपकी यही टीम है। अब आप ये होप कर सकते हो कि जो आपके थोड़े बहुत गैप्स हैं, इक्का दुक्का गैप है, मुझे लगता है अभी भी बैटिंग मेरे ख्याल से ठीक रास्ते पे चल रही है to the best of their ability. इक्का दुक्का गैप यानी आप उम्मीद करें jasprit bumrah फिट है, वो <coughs> इनफॉर्म गेंद डाल रहे हैं, अर्शदीप आ जाएंगे, एक वो थोड़ा कवर अप कर लेंगे, यूजी चहल फॉर्म में आ गए, तो आप ये टीम लेके वर्ल्ड कप जाएंगे, ये होप करेंगे आप सेमीफाइनल खेलें, उसके बाद आप व्रत रखेंगे कि सेमीज और फाइनल मेरा अच्छा निकल जाए।
जय माता दी, वो सिलेक्टर भी कहते हैं हमारे।
हाँ यस, हाँ हाँ, वो आई लव स्टोरीज।
मैं आपको कहानी सुनाऊं इफ यू डोंट माइंड, आप लोग भी अगर सुनना चाहें तो सुन लीजिए। मैं जब छोटा बच्चा था, शरारत तो नहीं करता था, लेकिन मेरे पास एक साइकिल थी। शायद मेरी उम्र तब सात या आठ साल की होगी। तो मेरे पास एक छोटी साइकिल थी जो बच्चों के पास होती थी। अब तो पता नहीं साइकिलें होती हैं या मोटरसाइकिल होती है, I don't know.
Cycle cycle यार आपके दो लड़कों के पास साइकिल नहीं है?
Okay, सात आठ साइकिल, अब गरीब लोग हैं।
हाँ फिर है साइकिल, मैं भी गरीब हूँ।
तो आठ साल का था, एक साइकिल थी मेरे पास छोटी, और चंडीगढ़ रहते थे। तो क्या हुआ, वो साइकिल में पंचर हो गया।
पंचर हो गया तो हमारे घर के पीछे एक पार्क था जहां हम सब खेलते थे और वहीं पे एक साइकिल वाला भी बैठता था। तो मैं गया तो उन्होंने जी अपना पहली बार मुझे पता चला कि साइकिल के टायर के अंदर ट्यूब होती है। उन्होंने वो खोला और उन्होंने बताया जी पंचर है इसमें पांच, कितने?
पांच पंचर।
उन्होंने कहा जी पांच पंचर है इसमें साइकिल में। उस टाइम पे पंचर पचास पैसे का या एक रुपए का लगता था, मैं भूल गया एग्जैक्टली। तो मैंने कहा पांच पंचर है, मैंने कहा अच्छा, मैंने कहा तीन लगा दो,
<laughs>
तीन लगा दो, अभी पांच लगवाने के पैसे क्यों लगाने?
नहीं तो क्या डेढ़ रुपए थे आपकी जेब में इसलिए?
नहीं, मेरी जेब में पांच रुपए थे, हाँ पांच रुपए थे, और आ, मैंने कहा तीन पंचर लगा दो, तीन से काम हो जाएगा।
अच्छा पैसे पूरे थे
तो फिर मुझे वो जो साइकिल वाले भैया थे उन्होंने समझाया कि या तो कोई मत लगवाओ या पांचों लगवा लो।
बेटे? हाँ, ये आपको पूछना चाहिए था ट्यूब के पैसे कितने हैं बताओ, सीधा ट्यूब ही बदलवा।
तो एग्जैक्टली ट्यूब तो आपने बदली नहीं ना, आपने खुद बोला कि ट्यूब नहीं बदली।
हाँ ट्यूब नहीं बदल।
देखिए मैं आपको कहानी यहां पे प्रवचन देने नहीं आया हूं, वापस लेके आऊंगा।
हाँ नहीं मैं तो उस दिन उस दिन मैं कह रहा था आपको ट्यूब के पैसे।
ट्यूब तो आपको पिछले साल अगर आप बदल सकते थे बदलते, आपने नहीं बदली। तो पांच पंचर थे, मैंने कहा तीन लगा दो, उसने बचाया मुझे कि या एक भी मत लगवाओ या पांचों लगवाओ।
हाँ
आपको यह मानना होगा इस वक्त टी ट्वेंटी खेलने के तरीके में आपके कोई एक पर्टिकुलर प्रॉब्लम नहीं है, कई सारी हैं जो आ, मुझे लगता है, मैं गलत हो सकता हूं, मुझे लगता है कि इन्होंने पहले डिसाइड किया हुआ था ये पंद्रह जाएंगे और एक प्लेयर बाहर से अंदर आया, बाहर से, उस प्लेयर का नाम है dinesh karthik, क्योंकि dinesh karthik बारह महीने पहले तो नहीं थे, और जब इन्होंने आईपीएल में रन बनाए तो इन्होंने dinesh karthik को कहा यार ये ठीक है,
हम्म यस। नहीं अर्शदीप आए, दीपक हुडा आए पंद्रह में, ये दोनों ये लोग इतने नहीं थे।
मतलब वो मैं मतलब साइकिल चलाने की बात कर रहा हूं, साइकिल स्टैंड पे लगाने की बात नहीं कर रहा हूं।
अर्शदीप खेलेंगे ग्यारह में, ग्यारह में खेलेंगे।
हो सकता है, हो सकता है। और एक जडेजा को चोट लगी, अक्षर पटेल आ गए, जो कि वैसे पिछले साल भी साइडलाइंस में थे। तो पहले ही आप डिसाइड कर चुके थे। अब मैं आपसे जानना चाहता हूं, आपने पंद्रह प्लेयर चुन लिए, ये बैट्समैन, ये बॉलर, ये ऑलराउंडर, ये बैट्समैन, ये बॉलर, ये ऑलराउंडर, ये विकेट कीपर। आप अपनी फील्डिंग साइड उठाए, मैं पहले पंचर की बात करता हूं। आप दुनिया की कौन सी ऐसी टीम है जिसमें इस टीम में कम से कम तीन फील्डरों को आप छुपाते हो? t20 world cup में कौन सी बड़ी टीम में आपको लगेगा कि एक सामने वाला कप्तान अपने तीन फील्डरों को छुपा रहा है? छुपाना, एवरेज फील्डर, फिर अच्छा फील्डर और आउटस्टैंडिंग फील्डर, ये चार लेयर होते हैं।
आप बताइए, कोई टीम ऐसी है बड़ी जिसमें तीन फील्डर कप्तान सामने वाला छुपा रहा होगा यार?
फील्डिंग में तो इंडिया का कंपटीशन पाकिस्तान ही कर सकता है उस लेवल पे।
तीन फील्डर उनको छुपाने पड़ रहे होंगे?
हो सकता है ना।
तीन।
फ़खर जमा को कहीं छुपाना पड़ेगा उनको।
और
बाकी भी उनके इतने ग्रेट नहीं है।
मैं छुपाने वाले इज़ पुअर
इफ्तिकार। नहीं इंडिया के कौन से आप? नहीं मैं मानता हूँ इंडिया की फील्डिंग ग्रेट नहीं है।
यार मरवाओगे आप? मरवाओगे आप? मैंने अभी चार और पंचरों की भी बात करनी है।
नहीं देखिए फील्डिंग तो इंडिया की स्ट्रेंथ रही नहीं ना। मैं ये कह रहा हूँ वो तो आपकी बात वाजिब है।
थी? नहीं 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 थी, बिल्कुल थी। नहीं, क्या बात कर रहे हैं आप?
कब इतनी स्ट्रेंथ है?
आपकी चार पाँच साल पहले वाली क्रिकेट में आप फील्डर आउटस्टैंडिंग होते थे आपकी टीम में? मतलब आपके पास छुपाने वाले फील्डर नहीं थे। Maybe maybe it also tells you कि आपने टायर्ड लेग्स को टी ट्वेंटी में डाल दिया है, जो कि आज से चार पाँच छह साल पहले टायर्ड लेग्स नहीं थी।
हम्म
They were young fresh energetic legs.
Hmm.
Fitness पैमाना डिफरेंट। आपको पता है यो यो टेस्ट बंद हो गए? क्यों बंद हुआ है?
हाँ काफ़ी टाइम से। नहीं वो कोई नया टेस्ट ले आए हो।
टू के
हाँ टू के वाला टेस्ट।
यो यो टेस्ट क्यों बंद हुआ? दुनिया तो कर रही है यो यो टेस्ट। न्यूजीलैंड वगैरह तो बीस है, आप तो सोलह पॉइंट समथिंग हो।
ये कप्तान बदला तो यो टेस्ट चेंज हुआ या वैसे चेंज हुआ?
पता नहीं। आपकी फील्डिंग कैचिंग ऑस्ट्रेलिया में यार
नहीं कैचिंग इज़ एन इशू अब फील्डिंग अब आपको कुछ नहीं कर सकते आपको फील्डिंग तो यही लेके जाए।
पंचर है, अब लग नहीं सकता। उसमें आपने यह किया कि वो हल्का पंचर है, हल्की हवा निकलेगी, हर रोज हवा नहीं भरवानी पड़ेगी, ट्यूब में चार दिन बाद भरवानी पड़ेगी, बट लीकेज है, दस रन लीक करेंगे आपकी टीम। लेकिन दूसरा पंचर, वो जो दस रन आप फील्डिंग में छोड़ोगे या पंद्रह रन फील्डिंग में छोड़ोगे, क्या आपके बैट्समैन ऐसे हैं जो कहेंगे यार घबराओ मत यार, पार स्कोर से पंद्रह रन हम एक्स्ट्रा ही बना दिया करेंगे, जाओ खुश हो जाओ।
नहीं कोशिश है। अगर आपको याद हो अगर आपको याद हो।
मुझे तो लगता है कोशिश जरूर है, ये पार स्कोर भी हो जाए ना तो बहुत बड़ी बात है, जो आजकल चाहिए।
हाँ। नहीं rohit sharma ने नहीं एशिया कप में क्या कहा था उन्होंने? वो जो दो मैचेस हारे जो आपने पार नहीं मैं वही कह रहा हूं जो आपने पार स्कोर लगा दिए थे श्रीलंका और पाकिस्तान के साथ rohit sharma ने माना ये बात।
मैं वीजा भी कंपटीशन कह रहा हूं, हम्म,
उन्होंने कहा हमको पार से 10-15 रन ऊपर जाना था। आप नहीं गए आप नहीं गए।
तो पार स्कोर ही नहीं था वो।
नहीं पार तो था दुबई कंडीशंस के हिसाब से। वन मैं कह रहा हूँ 170 उतने तो श्रीलंका कर गया ना डिफेंड फाइनल में।
हम्म,
भाई आपने भी तो उतने रन ही लगाए थे पाकिस्तान के साथ।
तो तीसरा पॉइंट फिर बॉलिंग।
नहीं बॉलिंग तो है वो पंचर बड़ा पंचर है वो बड़ा पंचर।
आज आपके पंद्रह रन कम बनते हैं, आपका तीसरा पंचर, आपके आज रन नहीं बन पाए, आज समहाउ रन नहीं बन पाए भाई। कंप्यूटर आपका आज थोड़ा सा, आप बता दो फिर आपकी बॉलिंग कहे कि don't worry, we are going to win this match for you.
हाँ हो सकता है किसी के साथ भी हो सकता है। नहीं कह सकते नहीं कह सकते। फ़िलहाल वाली बॉलिंग नहीं कह सकते।
तीन पंचर,
फ़िलहाल वाली बॉलिंग नहीं कह सकते।
तीन पंचर हो गए ना,
हाँ।
तो आपकी तो चौथा पांचवा पंचर भी मैं गिना दूँगा। तो पॉइंट इज कि व्हाट यू डू, मैं तो ये देख रहा हूँ कि रोहित को देख रहा हूँ, मुझे तो लगता है रोहित हैज बीन ट्रैप्ड, वो खुद ही प्रिजनर बन गए हैं अपनी उस बात पे कि मैं खड़का के हमने खेलना है, और बेचारे अकेले हैं, दूसरी बॉल पे खड़काने के लिए चले जाते हैं, बाकी तो अभी भी वक्त ले रहे हैं, अभी भी वक्त ले रहे हैं।
नहीं, पर मैं वही कह रहा हूँ ना, क्यों कर रहे हैं rohit sharma? वो तो कप्तान है यार, वो कहें कि नहीं भाई मैं नहीं नहीं, पर अभी आपने क्या कहा, उनमें वो काबिलियत है, आपको स्ट्राइक रेट ही बढ़ाना है ना, स्ट्राइक रेट ही बढ़ाना है, तो स्ट्राइक रेट तो तब भी देखा जाएगा।
तो फिर वो दोबारा वो वही वैसी क्रिकेट खेली जाए। Somebody has to bite the first bullet ना यार, but who will bite the first bullet?
मैं कह रहा हूँ स्ट्राइक रेट तो भाई 30 गेंदों के बाद देखोगे, अगर उसका 150-60 का स्ट्राइक रेट होगा ही
So आप ये कह रहे हो, आप ये कह रहे हैं कि पावर प्ले में अगर इंडिया 40 रन बनाए बहुत है,
नहीं। मैं ये कह रहा हूं हर बैट्समैन, हर batsman by the time he और she goes, her inning नहीं देखूंगा, पर अगर आप 4-5 मैच देखो, आप 150 के ऊपर स्ट्राइक रेट पे बना रहा है हर बैट्समैन, that is enough. तो आपने बदल दिया ना, एक नेक्स्ट स्टेप पे आप चले।
डेढ़ सौ आपको लेके जाता है 180 पे, मैं आपको बता दूं डेढ़ सौ का मतलब है 180 रन टोटल, आपने 208 नहीं डिफेंड हुए
हाँ नहीं, वो, वो मोहाली में हुआ, वहाँ ऑस्ट्रेलिया में 180 बहुत अच्छा टोटल होगा, बड़े ग्राउंड है।
यार। सी के प्ले स्टेशन थोड़ी हुआ यार, मोहाली में हुआ है।
नहीं नहीं बड़ा ग्राउंड है, नहीं नहीं पर मोहाली में आपने देखा छोटी छोटी बाउंड्री थी, बाद में ओस भी आ गई, नहीं ओस आ गई, ये बहुत अच्छी विकेट थी, बहुत अच्छी थी।
मोहाली में इससे पहले 208 कितनी बार डिफेंड हुए
दो, मैं आपको कह रहा हूँ कि ऑस्ट्रेलिया में थोड़ी 200 200 बनेंगे,
आपको, आपको एडिलेड में ऐसी विकेट मिल गई तो
200 नहीं बनेंगे, बड़ा ग्राउंड है
सो which means कि आपका टी ट्वेंटी का जो नहीं नहीं, लेकिन मैं ये भी आपसे जानना चाहता हूं कि हाँ।
और ग्रिप करेगी वहां बॉल, स्पिनर्स को मिलेगा फायदा।
इसका मतलब ये है ना फिर प्रॉब्लम, चौथा पंचर ये भी है ना कि जब पहले बैटिंग करनी है तो हमें नहीं पता चलता कि पार स्कोर क्या है।
नहीं प्रॉब्लम तो है, नहीं पता,
ये मानते हैं आप?
ये है प्रॉब्लम, ये है प्रॉब्लम है, पंचर तो है नो डाउट। वो पंचर लगाने का काम आप थोड़ा शुरू करो नागपुर के साथ। पहले तो ये मुझे बताएं कि jasprit bumrah खेलेंगे या नहीं खेलेंगे।
मैं आपसे जानना चाहता हूं,
सूर्य कुमार यादव आए थे, उन्होंने कहा वो तो फिट है जी, अब खेलते हुए नजर आएंगे, तो I hope, I hope वो खेलेंगे।
मुझे भी लगता है कल खेलेंगे।
तो पहला मैच क्यों नहीं खेले थे?
पंचांग सुनते हो आप, उसमें दो दिन का वो चक्कर होगा,
अच्छा
मुहूर्त होगा, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता ढाई महीने क्रिकेट ना खेली हो तो दो दिन एक्स्ट्रा चाहिए होते हैं, या तो आपको मतलब
एग्जैक्टली, या तो सीरीज नहीं खेलो, है ना।
<laughs> अच्छा, एक बुमराह के आने से फील्डिंग बॉलिंग आपकी हो जाएगी टिप टॉप।
नहीं, काफी बड़ा गैप कवर हो जाएगा, लेकिन उनके साथ अर्शदीप भी जब आएंगे ना, इसलिए मैं कह रहा हूँ साउथ अफ्रीका सीरीज जब आपके इन टैंडम jasprit bumrah और अर्शदीप बॉल डालेंगे एंड अगर यूजी चहल फॉर्म पकड़ गए तो आपकी बॉलिंग काफी अलग नजर आएगी।
यूसी चहल कंसर्न है आपका, उनको हुआ क्या है?
कंसर्न है 100% है। या, म-, मैं चाहता हूं कि टीम मैनेजमेंट उनसे बात करे। आ-, आपने उनकी बॉलिंग के बारे में बात करी, यूजी चहल से हम मिले भी थे, आपको याद हो दुबई में, ऐसी कैजुअल चैट हो रही थी, तो वो थिंकिंग किस्म के बॉलर हैं, वो तो जाहिर तौर पर उनको पता है, छोटे-छोटे ग्राउंड आरसीबी के लिए बॉलिंग करते थे बैंगलोर में, वहाँ रन बजा रहे थे।
हम्म
उनकी स्ट्रेंथ ये थी कि वो बड़े दिल वाले गेंदबाज थे, उनको कभी फ़र्क नहीं पड़ा कि भाई मेरी बॉलिंग पे पिटाई हो जाए।
हम्म
सडनली एक दो चीज़ें हुई हैं। एक, उनको हमेशा ये फ़ायदा मिला है कि आपने शुरू में आपके बॉलर्स ने विकेटें निकाल दी हैं, भुवनेश्वर ने विकेटें निकाल दी, शमी ने विकेटें निकाल दी, फिर आप आए, आपको फ़ायदा हुआ, उसका थोड़ा प्रेशर कम हुआ। इस बार एक ये हो रहा है कि नई बॉल से आपको विकेट नहीं मिल रही, जब वो आ रहे हैं तो प्रेशर भी वो है कि सेट बैट्समैन है। दूसरा, आई थिंक उनसे बात करने की ज़रूरत है, मे बी उनको भी कॉन्फिडेंस की ज़रूरत है। हम सोच लेते हैं कि वो नंबर वन स्पिनर है, उनको आप कॉन्फिडेंस दिलाना कि कोई बात नहीं यार, तू दो छक्के खा ले, no problem, I don't mind, तू दो छक्के खा।
ये भी प्रॉब्लम है टीम में, कॉन्फिडेंस की कमी, इनसिक्योरिटी, क्लैरिटी ऑफ रोल ना होना।
नहीं, हो सकती है, हो सकती है भाई। भाई ये वही शख्स है ना जो पिछले वर्ल्ड कप में नहीं थे, ये
नहीं, इतनी पास आके
क्यों नहीं हो सकती, क्यों नहीं हो सकती?
तो फिर तो एक टीम, टीम मैनेजमेंट का है ना फिर, मतलब थोड़ा सा अभी।
बड़े बड़े प्लेयर, बड़े बड़े रोल है, बिल्कुल है भाई। क्यों नहीं हो सकती इनसिक्योरिटी? आपको ये हो सकता है आप मैच ना खेलो, हमारे यहाँ तो आपने देखा है दो तीन मैचेस नहीं खेलते खिलाड़ी बदल जाते हैं।
हम्म
अगर आप उनको ये यकीन दिलाएं कि भाई Yuzi Chahal, you are the best leg spinner in the world, आप पहला मैच तेईस अक्टूबर को तो पाकिस्तान के साथ खेल ही रहे हो, ये आपके पांच मैच है, आप हमारे लिए विकेटें निकालते जाओ, वो छक्के पड़ रहे हैं, ये पड़ रहा है, रिजल्ट डजेंट मैटर।
हम्म हम्म
आप जो यूजी चहल होता था, जो फ्लाइट देता था, फ्लाइट की वजह से जो टर्न कराता था, हमें वो चाहिए। उनकी लास्ट बॉल मुझे याद आता है, मैच की लास्ट बॉल, क्यों उन्होंने वो फ्लाइटेड बॉल डाली, क्यों टर्न हुई? क्योंकि no pressure, that time pressure was off, match आप हार चुके थे, उन्होंने वो बॉल डाली, इतने फ्लाइट होते हुए टर्न करी, विकेट आ गई उनकी।
हम्म।
तो अगर वो शुरू से वैसा डालें तो I think he will be a different bowler.
कल इंडिया जीत रहा है?
ऑप्शन ही क्या है? बायलैटरल, बायलैटरल सीरीज के, बायलैटरल सीरीज जीतने का कोई फायदा नहीं था, क्योंकि जीत जाते तो हम कहते ही तो जीतना है, आप तो जीतते ही जा रहे हो, तो क्या बड़ी बात है, वर्ल्ड कप अलग है।
नहीं, इंडिया के पास ऑप्शन नहीं है।
हार जाओगे तो तूफान है। तो इंडियन टीम, अच्छा बाहर कितनी भी हो आउटसाइड नॉइज, फिर इनसाइड नॉइज भी होगी, क्योंकि आप अगर बायलैटरल सीरीज आ रहे हो, वर्ल्ड कप जाओ, यस यस।
बिकरिंग, प्लेयर इनसिक्योर होने।
अब फिर ये होता है ना कि यार मैं क्या करूं, मेरे को तो यहाँ यहाँ आपने खिलाया नहीं, या मेरे को यहाँ बैटिंग नहीं कराई, वो क्या कहा मैं क्या करूं, मेरे को यहाँ आपने बॉल नहीं डलवाया, ये चीज़ें तब होती है।
dinesh karthik क्या सोच रहे होंगे? खुश होंगे कि मैं वर्ल्ड कप खेल रहा हूं, मैं प्रेफर्ड चॉइस हूं, या वो भी होंगे हैरान कि यार मतलब बैटिंग तो करवाते नहीं हो, रोक क्यों रख, रखते हो?
dinesh karthik वैसे सोच रहे होंगे इस वक्त कि जैसे कभी कोई गेंदबाज सोचता होगा ना कि यार आप लेफ्ट हैंडर को बॉलिंग नहीं डला सकते, तो गेंदबाज देखता होगा जब जब लेफ्ट हैंडर आया मुझे बॉल नहीं दी जाती, उसको अंदर ही अंदर लगता होगा यार ये क्या है। आई थिंक dinesh karthik वैसे ही सोच रहे होंगे, कहीं ना कहीं उनको ऐसे लग रहा होगा कि ये टीम सोचती है कि यार इससे तो बारह बॉल से ज़्यादा ये लायक ही नहीं है। मैं आपने ना इंग्लिश वाले शो में बहुत अच्छी बात की, विच आई वुड वांट, तो हम तो सिर्फ छः सात की बात कर रहे हैं कि भाई वो अक्षर पटेल से है, but I like that idea.
ये क्या मतलब
हम छः सात की क्यों बात करते हैं भाई? अगर वो एक पावर हिटर है, आप उनको पावर हिटर की तरह, तो यार आपकी अच्छी पार्टनरशिप लग गई ओपनिंग, आप नंबर तीन भेजो उनको, पावर हिटर है, वाई नॉट.
हाँ बिल्कुल।
मैं मैं तो वो उसी को एक्सटेंड कर रहा हूँ, छः सात तो छोड़ दो, वो तो डिबेट ही नहीं है, पावर हिटर यूज करो।
भाई जो 19वें और 20वें ओवर में छक्का मार सकता है वो चौथे ओवर में भी छक्का मार सकता है।
एग्जैक्टली
इनफैक्ट चौथे ओवर में मारना ज्यादा आसान है, 19वें 20वें तो ज्यादा मुश्किल है।
एग्जैक्टली ये mathew wade के लिए आ, बड़ी इंटरेस्टिंग बात की आशीष नेहरा का मैं पढ़ रहा था, उन्होंने यही कहा कि mathew wade सक्सेसफुल नहीं हुए गुजरात के लिए, उनके रन नहीं बने, वो ऑस्ट्रेलिया के लिए रन बन रहे, वो इसलिए कि हम उनको ओपन करके भेज रहे थे, वो ऑस्ट्रेलिया ने रियलाइज़ किया उनको वहाँ नहीं भेजना, वो पावर हिटर है, वो नीचे आके लगाएंगे, उनको नीचे खिलाना है, और उन्होंने ऑस्ट्रेलिया उनको वहीं खिलाता है, चाहे वो उन्होंने T twenty world cup में खिलाया हो, चाहे वो यहाँ खिलाया हो, क्योंकि यहाँ भी लोग कह रहे थे ना उनको ओपन कराओ, वो नहीं कराते, उनको पता है ये पावर हिटर है, यूटिलिटी है, ये जब ऐसी सिचुएशन में जाते हैं उनको पता ही है कि भाई no option, bang bang from the word go. वैसा अगर आप वैसा रोल इनको भी देते, dinesh karthik को, आप पावर हिटर हो, जरूरी नहीं कि आपने चार ओवर खेलने, वो पावर हिटिंग जल्दी आई ना mathew wade के लिए पिछले मैच में, उन्होंने जल्दी पिटाई करी, नीचे आती तो नीचे करते हैं।
हम्म। तो मैं वही कह रहा हूं ना कि जब उनतालीस बॉल थे, जब चौथा विकेट गिरा है एंड दिनेश अगर एज अ बैट्समैन खेल रहे हैं तो भाई छह नंबर से नीचे तो नहीं बैट्समैन को बैटिंग करनी चाहिए।
हम्म, बिल्कुल नहीं।
वो छह नंबर पे अक्षर पटेल आए, सात dinesh karthik आए, उनतालीस बॉलें थी, उनतालीस बॉल, दो मतलब हाइपोथेटिकल सिचुएशंस, एक हाइपोथेटिकल नहीं एक रियल के हार्दिक ने बनाई इकहत्तर run in thirty deliveries because he played those thirty balls and last तीन बॉल में अठारह रन है, तो आपकी इनिंग ऐसे गई।
हम्म
अब जब उनतालीस बॉल पड़े हुए थे, मैं कहता हूं अगर वो dinesh karthik को तब भेज दिया गया होता, बीस बॉल खेल गए होते, आप उनको कहते हो ऐसा है टोटल चौदह बॉलें रहेगी तो जाना, जिसमें से सात आठ खेलोगे तो चार छक्के मार दोगे, तो बीस बॉल में तो वो दस छक्के मार देते फिर तो क्या पता बीस बॉल में पचास not out होता उनका।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली
सो पॉइंट is, वो एक गाना था, आपने मासूम मूवी देखी,
कई बार देखी,
उसका एक बड़ा फेमस गाना है जिसका हमारी जिंदगी के साथ ताल्लुकात है। आज लोग भी कह रहे होंगे यार कहानियां सुना रहे हो, गाने सुना रहे हो, यही चलता है। क्या है गाना?
कौन सा वाला बताया ना, तुझसे नाराज हूँ जिंद
आप the most famous, तुझसे नाराज नहीं हैरान हूं मैं, ठीक है जी, जिंदगी।
जिंद हाँ, तुझसे नाराज नहीं है,
तो dinesh karthik अभी क्या सोच रहे होंगे, हैरान हो रहे होंगे या कह रहे होंगे यार ये हो क्या रहा है, I am there, it's a dream, but ये मतलब
हाँ
क्या सोच रहे होंगे, या is he still looking over the shoulder कि यार कल कहीं ऋषभ पंत तो नहीं खेल रहे होंगे।
मैं वही कह रहा हूँ, वो ये सोच रहे होंगे कि क्योंकि आपने वैसा तो किया था एशिया कप में। आपने ये इंडिकेशन दी थी वो आपके पहले ग्यारह का हिस्सा है जो पाकिस्तान के साथ खेले थे लेकिन वो टूर्नामेंट होते होते वो बाहर ही हो गए थे बाहर चले गए थे।
हम्म बाहर हो गए।
हो सकता है उनके जहन में हो पर अगर अगर वो चीज़ है तो वो भी सोचते होंगे ना यार मेरे को पाँच नंबर भेज दो किसी दिन छः नंबर भेज दो तो मैं तो यही मैं भाई अगर I am looking over my shoulder तो मैं गैप बढ़ाना चाहूँगा ना तो और थोड़ी स्प्रिंट मार लूँ थोड़ा और दूर चले जाऊँ कंपटीशन से।
हाँ।
तो वो स्प्रिंट तभी मार पाएँगे अगर उनको मौका दिया जाएगा ना उतनी बॉल का।
आपने अलमाइशा सुना? अलमाइशा।
आपसे सुना है मैंने ये घोड़े के बारे में।
अलमाइशा एक घोड़ी थी।
हाँ
और मैं आपको बता रहा हूं कहानी मैंने भी सुनी। अलमाइशा एक घोड़ी थी। एक और कहानी। अलमाइशा बहुत ही तगड़ी घोड़ी थी और वो रेस जीतती थी। वो नई नई आई, उसने एक रेस जीती, उसने दो रेस जीती, तीसरी रेस भी जीत गई। अब ने अलमाइशा ने अपने शबाब में जाना है। कोविड लग गया, कोविड लग गया, दुनिया बंद होगी। फिर अब अलमाइशा तो अलमाइशा है ना, आप अपने घर में है तो अलमाइशा भी कहीं पे है। अलमाइशा की डाइट चल रही है, अलमाइशा को खिलाया जा रहा है, पिलाया जा रहा है। फिर दो महीने, तीन महीने, चार महीने, छह महीने बाद कोविड जब पूरी तरह लॉकडाउन लॉकडाउन हट गए तो दोबारा से अब रेसें होनी है, पूरी दुनिया रुकी हुई है। अलमाइशा लेकिन इंतजार ही करती रह गई। अलमाइशा के टांग में होगी इंफेक्शन, अलमाइशा को इंजेक्शन देना पड़ा मारने के लिए क्योंकि वो बहुत ज्यादा हो गई।
इन्फेक्शन बढ़ गई। हम्म।
तो पॉइंट ये है, वो अंग्रेजी
विराम विराम कभी भी लग सकता है।
अंग्रेजी की वो कहावत है जो आप आज जो सबको बता रहे थे, मैंने लिख ली थी। मैं निखिल के साथ रह के अंग्रेजी सीखता हूं।
अच्छा। मैं आपके साथ उर्दू उर्दू सीखता हूँ।
क्या आपने कुछ बोला था? When when the iron is,
Hot strike when the iron is hot. मैं आपके साथ उर्दू सीख लेता हूँ। तक वो क्या क्रिटिसिज्म को क्या बोलते हैं?
Urdu तो ठीक है, है? तनकीद तो नहीं, अब आप सिहाफी हैं तो फिर तनकीद तो करेंगे ना आप।
तनकीद। सहाफियों को
So that is the point. जैसे निखिल ने अंग्रेजी में बोला, strike when the
iron is hot.
tomorrow is the day, Nagpur Jamtha.
Wood तैयार कर ले, आयरन नहीं अपना लकड़ी का हथियार, उसमें तेल वेल लगा ले।
कल मैंने क्या बोला था? हथौड़ा। सुबह नौ बजे जब एजेंडा हुआ था, जो कल सारा दिन 82 पे आप लोगों ने देखा है, बड़ा प्यार दिया, थैंक यू वेरी मच यार।
dinesh karthik, हाँ
हथौड़ा चाहिए तो पेंट ब्रश छोड़ दो घर में, अब चेस भी छोड़ दो, चेस भी छोड़ दो, अब कुश्ती में आ जाओ।
वो टेस्ट क्रिकेट के लिए बचाइए
कल आओ ऐसे करके आओ, देखिए ऑस्ट्रेलिया, आओ आओ आ जाओ, आओ आओ, बिल्कुल आओ।
मैथ्यू हेडन के अंदाज में, मैथ्यू हेडन जैसे आते थे।